Hello students, मैं रुपाली हसनाले, आप सभी का मेरे YouTube चैनल में स्वागत करती हूँ आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को NCRT क्लास 7 के पंचम पाट का अभ्यासकार्य समझाने जा रही हूँ तो आईए पंचम पाट का अभ्यासकार्य प्रारंब करते हैं प्रश्ण नमबर एक में हमें दिया गया है एक पदेन उत्तरत इसका मतलब होता है एक पद में उत्तर दो ठीके हमें ये प्रश्ण दिये गये हैं और हमें इनको एक पद में इसका उत्तर लिखना है ठीके आया समझ में अब देखो हैं आपर क में हमें दिया गया है पंडिता, सरस्वती, इती, उपाधी, भ्याम का विभूशिता इसका मतलब होता है पंडिता और सरस्वती की उपाधियों से कौन विभूशित हुई कौन विभूशित हुई पंडिता और सरस्वती की उपाधियों से हम लोगों ने अपने पार्ट में पढ़ा था कि रमा भाई पंडिता और सरस्वती की उपाधियों से विभूशित हुई है ना तो हम उत्तर में लिखेंगे रमा भाई ठीके रमा बाई पंडिता और सरस्वती की उपाधियों से विभूशित हुई ठीके हमारा प्रश्न था पंडिता और सरस्वती की उपाधियों से कौन विभूशित हुई तो इसका उत्तर है रमा बाई ठीके आया समझ में अप्खर में देखो रमा कुतह संस्कृत शिक्षा प्राप्तवती इसका मतलब होता है रमा ने कहां से संस्कृत की शिक्षा प्राप्त की कहां से रमा भाई ने संस्कृत की शिक्षा प्राप्त की अपनी माता से संस्कृत की शिक्षा प्राप्त की थी है ना, तो हम क्या लिखेंगे उत्तर में, हम उत्तर में लिखेंगे स्व मातू हूँ, ठीकें, स्व मातू हूँ, मतलब अपनी माता से, रमा ने अपनी माता से संस्क्रित की शिक्षा प्राप्त की, ठीकें, आया समझ में, अब गव में देखो, रमा बाई केन सह विवाहम पक इसका मतलब होता है रमा बाही ने किसके साथ विवाह किया, किसके साथ रमा बाही ने विवाह किया, विपिन बिहारी दास के साथ विवाह किया, है ना, तो हम उप्तर में क्या लिखेंगे, हम उप्तर में लिखेंगे विपिन बिहारी दासें, ठीक है, विपिन बिहारी दासेन ठीके रमा बाई ने किसके साथ विवाह किया तो इसका उत्तर है विपिन बिहारी दासेन ठीके आया समझ में अब घह में देखो तासाम शिक्षाय रमा बाई स्वकियम जीवनम अरपित वती इसका मतलब होता है किनकी शिक्षा के लिए रमा बाई ने अपना जीवन अरपित किया किनकी शिक्षा के लिए रमा बाई ने अपना जीवन अरपित कर दिया नारियों की शिक्षा के लिए अपना जीवन अरपित कर दिया, है ना हम लोगों ने अपने पाठ में पढ़ा था, तो हम उत्तर में क्या लिखेंगे, हम उत्तर में लिखेंगे नारी नाम, ठीके, नारी नाम, ठीके, आया समझ में, नारी नाम का मतलब होता है, नारियों की, इस्त्रियों की शिक्षा के लिए रमा भाई ने अपना जीवन अर्पिट कर दिया अब अग में देखो रमा भाई उच्च शिक्षार्थम कुत्र अगच्छत इसका मतलब होता है रमा भाई उच्च शिक्षा के लिए कहां गई कहां गई रमा भाई उच्च शिक्षा के लिए इंग्लेंड देश गई थी है ना तो हम उत्तर में क्या लिखेंगे हम उत्तर में लिखेंगे इंग्लेंड देशम ठीके इंग्लेंड देशम ठीके रमा बाई उच्च शिक्षा के लिए इंगलेंड देश गई हमें एक पद में उत्तर पूछा था इसी कारण से हम लोगों ने क्या करा है एक पद में उत्तर लिखा है आया समझ में आप प्रश नमबर दो देखिए प्रश नमबर दो में हमें दिया गया है रेखांकित पदानी आध्रत्य प्रश्न निर्मानम कुरूत इसका मतलब होता है रेखांकित पदों के आधार पर प्रश्न निर्मान करो ठीके आपको यहाँ पर जो अंडरलाइन दीख रही है इन अंडरलाइन का क्या करना है प्रश्न बनाना है ठीके, आया समझ में, अब क में देखो, रमायाहा, पिता, समाजस्य, प्रतारणाम, असहत, इसका मतलब होता है, रमा के, पिताने, समाज की, तारणा सही, ठीके, तो अंडरलाइन कहां पर है, अंडरलाइन है, रमायाहा पर है, ठीके, रमायाहा मतलब ब्रमा के, तो हमारा प् पिटाने समाज की ताड़ना सही, ठीक है, तो किसके को हम संस्क्रट में क्या बोलते हैं, कस्याहा, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मेडम ने कस्याहा कैसे बताया, यह कैसे आया, तो देखो, मैंने आप लोगों को पहले भी बता दिया था कि संस्क्रेट में प्रश्न निर में होते हैं अब देखों यहाँ पर कीम के शब्द रूप पुलिंग में होते हैं इस्ट्रिलिंग में होते हैं और नपुन संक्लिंग में होते हैं ठीके अब देखों यहाँ पर ध्यान से समझना रमा यहां का मूल शब्द है रमा ठीके यह इस्ट्रिलिंग शब्द है और श आप देखों यहाँ पर यह हैं किम की स्ट्रिलिंग शब्द रूप और हम क्या करेंगे शष़्ती भक्ति के एक वचन को देखेंगे तो क्या आया है कस्या हा आया है ठीक है कस्या हा का मतलब होता है किस के तो हमारा प्रश्न क्या बनेगा कस्याहा ठीक है आया समझ में कस्याहा पिता समाजस्य प्रतार नाम और सहत ठीक है किसके पिताने समाज की ताड़ना सही ठीक है अब हमने क्या करा है प्रश्न बनाया है प्रश्न बनाया तो हम क्या करेंगे प्रश्न वाचक चिन्ह लगाएंगे ठीक है आया समझ में की रमायाहा की जगह कस्याहा कैसे आया है ना आया समझ में अब ख में देखो इसका मतलब होता है पती की मृत्यू के बाद रमाबाई महारास्ट्र लोट आई ठीक है पत्यूहू का मूल शब्द है पती ये पुल्लिंग शब्द है और शष्टी विभक्ती एक वचाने तो अब हम क्या करेंगे किम के पुल्लिंग शब्द रूप में जाएंगे और शष्टी विभक्ती एक वचान देखेंगे ठीक है अब देखों यहाँ पर किम पुल्लिंग शब्द रूप शष्टी विभक्ती और एक वचान तो क्या आया यहां पर यहां पर आया कस्य कस्य का मतलब होता है किसकी ठीक है तो हम क्या लिखेंगे यहां पर कस्य मरणा नंतरम रमा बाई महरास्ट्रम प्रत्या गच्छत कस्य मरणा नंतरम रमा बाई महरास्ट्रम प्रत्या गच्छत किसकी मृत्यू के बाद रमा बाई महरास्ट्र लोट आया समझ में अब गर में देखो रमा बाई मुंबई नगरे शार्दा सदनम अस्थाप्यत इसका मतलब होता है रमा बाई ने मुंबई नगर में शार्दा सदन की इस्थाप्ना की ठीके तो अंडरलाइन कहा है अंडरलाइने मुंबई नगरे ठीके मुंबई नगर में ठीक तो हमारा प्रश्न क्या बनेग रमा भाई ने कहां शारदा सदन की इस्थापना की कहां को हम संस्कृत में बोलते हैं कुत्र कुत्र एक अव्या है कुत्र का प्रयोग प्रशन निर्माण में करते हैं ठीक है और मुंबई नगरे क्या है मुंबई नगरे नपुन संक्लिंग शब्द है सब्तमी विभक्ती है और एक वचान है ठीक है तो हम इसकी जगह कस्मीन भी लिख सकते थे पर मैंने अभी आपको बताया कि कुत्र का प्रयोग हम प्रश्न निर्माण में करते हैं तो हम मुंबई नगरे की जगह क्या लिखेंगे हम मुंबई नगरे की जगह लिखेंगे कुत्र ठीक है कुत्र का मतलब होता है कहां ठीक रमाबाई कुत्र शार्दा सदनम अस्थापयत रमाबाई ने कहां शार्दा सदन की इस्थापना की ठीक है हमारा प्रश्न क्या था रमाबाई ने मुंबई नगर में शार्दा सदन की इस्थापना की और हमें अंडरलाइन दिया गया था मुंबई नगरे पर ठीक है तो हमने इसका क्या प्रश्न बनाया रमाबाई पुत्र शार्दा सदनम अस्थापियत रमाबाई ने कहा शार्दा सदन की इस्थापना की ठीके आया आप लोगों को समझ में अब घमें देखो 1922 तमें क्रिस्टापदे रमाबाई महोदयायाहा निधनम अभवत इसका मतलब होता है सन 1922 इस्थी में रमाबाई महोदया का निधन हुआ ठीके तो हमें अंडरलाइन कहा दी गई है रमाबाई महोदयायाहा पर अंडरलाइन दी गई है ठीके ये हमारा क्या है इस्त्रिलिंग शब्द है शष्टी भक्ती है और एक वचन है तो अब हम क्या करेंगे कीम इस्त्रिलिंग के शब्द रूप में और शष्टी भक्ती एक वचन को देखेंगे ठीके देखो यहां पर कीम शब्द रूप इस्त्रिलिंग की शष्टी भक्ती और एक वचन क्या आया है यहां पर क्रिस्ट आप दें यहां पर क्या आएगा रमाबाई महोदयायाहा की जगह आएगा तस्याहा ठीके तस्याहा निधनम अभवत सन 1922 इस्वी में किसका निधन हुआ ठीके हमारा क्या प्रश्ण था 1922 तमें क्रिस्ट आप दे रमाबाई महोदयायाहा निधनम अभवत ठीके तो हमने क्या लिखा 1922 तमें क्रिस्ट आप दे कस्याहा निधनम अभवत ठीके आया समझ में अब लास्ट अंग में देखो इस्त्रियह शिक्षाम लभन्ते स्म इसका मतलब होता है इस्त्रिया शिक्षाम प्राप्त करती थी ठीके तो अंडरलाइन कहां पर है इस्त्रियह पर अंडरलाइन है ठीके इस्त्रियह हमारा क्या है इस्त्रिलिंग शब्द है प्रत्मा विभक्ति है और बहु अचन है ठीके तो अब हम क्या करेंगे, कीम इस्ट्रिलिंग शब्द रूप में जाएंगे और देखेंगे, कीम की इस्ट्रिलिंग शब्द रूप में गए, प्रत्मा विभक्ति और बहु बचन में क्या लिखा है, काहा, काहा का मतलब होता है कौन, ठीके तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखे कहा शिक्षाम लभंते इस्म, मतलब कौन शिक्षा प्राप्त करती थी, ठीक है हमारा प्रश्न था, इस्त्रियह शिक्षाम लभंते इस्म, तो इसका उत्तर है, कहा शिक्षाम लभंते इस्म, इस्त्रिया शिक्षाम प्राप्त करती थी, तो इसका प्रश्न निर्माण क्या हुआ? कौन शिक्षा प्राप्त करती थी? ठीके, आया समझ में? अब प्रश्न नमबर तीन में देखो प्रश्न नमबर तीन में हमें दिया गया है प्रश्नानाम उत्तराणी लिखत इसका मतलब होता है प्रश्नों के उत्तर लिखो ठीके, अब कर में देखो रमाबाई की मर्थम आंदोलनम प्रारब्धवती इसका मतलब होता है रमा बाई ने किस लिए आंदोलन प्रारम्ध किया ठीक है तो इसका उत्तर है रमा बाई इस्त्री नाम कृते वेदा दीनाम शास्त्रा नाम शिक्षाय आंदोलनम प्रारब्धवती इसका मतलब होता है रमा बाई ने इस्त्रीयों के लिए वेदादी शास्त्रों की शिक्षा के लिए आंदोलन प्रारम्ध किया ठीक है आया समझ में अब खह में देखो इसका मतलब होता है बे सहारा इस्त्रिया आश्रम में क्या क्या प्राप्त करती थी तो इसका उत्तर है नी सहाया हा इस्त्रिया आश्रमे मुदरन टंकन काश्ट कला दीनाम च प्रशिक्षणम लभनते इस्म बे सहारा इस्त्रिया आश्रम में छपाई टाइप और लकडी की कलाकारी आदी का प्रशिक्षणम प्राप्त करती थी ठीक है आया समझ में अब गह में देखो कस्मिन विशय रमाबाई महोदयायाहा योगदानम अस्ति इसका मतलब होता है किस विशय में रमाबाई महोदया का योगदान है ठीके तो इसका उत्तर है लेखन शेत्र विशय रमाबाई महोदयायाहा योगदानम अस्ति इसका मतलब होता है लेखन शेत्र विशय में रमाबाई महोदया का योगदान है ठीके आया समझ में अब देखो लास्ट देखो घह में केन रचना द्वैन रमाबाई प्रशन सिता वर्तते इसका मतलब होता है केन दो रचनाओं के द्वारा रमाबाई की प्रशन्शा हुई ठीके तो इसका उत्तर है इस्त्री धर्मनिती हाई कास्ट हिंदू विमेन इती रचना द्वैन रमाबाई प्रशन सिता वर्तते इसका मतलब होता है इस्त्री धर्मनिती और हाई कास्ट हिंदू विमेन इन दो रचनाओं के द्वारा रमाबाई की प्रशन्शा हुई ठीके आया समझ में अब मैं बचे प्रश्णों को प्रश्ण नमबर 4 प्रश्ण नमबर 5 और प्रश्ण नमबर 6 मेरे अगले वीडियो में बताऊंगी आप लोगों को प्रश्ण नमबर 1,2,3 यदि समझ में आया हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू